हेलो, सुप्रभातम। मैं प्रवेश शर्मा। आज संस्कृत शिक्षण के अंतर्गत हमारा टॉपिक है त्रिभाषा सूत्र में संस्कृत की स्थिति। पाठ्यक्रम में संस्कृत का स्थान क्या है, इस संदर्भ में दिया गया, दिए गए तीन मत हैं। उसमें सबसे पहला मत अग्राह्य है, क्योंकि वे संस्कृत को ठीक नहीं मानते, वे ब्राह्मणों की भाषा मानते हैं। द्वितीय मत के समर्थक संस्कृत के प्रति उदासीन हैं, वे संस्कृत के प्रचार के लिए कुछ करना ही नहीं चाहते। वे चाहते हैं कि जो बालक संस्कृत पढ़ना चाहते हैं वे पढ़ें और जो नहीं चाहते उनको जबरदस्ती करने की कोई आवश्यकता नहीं है। उनका, उनमें एक अच्छाई ये है कि इसमें संस्कृत को वैकल्पिक विषय के रूप में स्थान दिया जाता है, दिया गया है। तृतीय मत संस्कृत को अनिवार्य विषय के रूप में पढ़ाए, अनिवार्य विषय के रूप में पढ़ाए जाने पर बल देता है। इसे अपनाने में कोई हानि नहीं है, किंतु भारत जैसे बहुभाषाभाषी देश में तृतीय मत व्यवहारिक प्रतीत नहीं होता। इसे अपनाने की स्थिति में छात्रों पर चार भाषाओं यानी कि मातृभाषा, राष्ट्रभाषा, अन्य भाषा यानी कि अंग्रेजी आदि और संस्कृत का अनावश्यक बोझ पड़ जाएगा, जो व्यवहारिक नहीं होगा। माध्यमिक शिक्षा में संस्कृत का स्थान दो रूप में होना चाहिए, प्रथम अनिवार्य संस्कृत और द्वितीय वैकल्पिक संस्कृत। अनिवार्य संस्कृत में साहित्य पर बल न देकर केवल भाषा सीखने या रचना करने के लिए प्रेरित किया जाए। संस्कृत का एक अलग प्रश्न पत्र तैयार होना चाहिए जिसका परीक्षा फल पर प्रभाव पड़े तथा जिसमें उत्तीर्ण होना भी आवश्यक हो। इसके अतिरिक्त वैकल्पिक संस्कृत शिक्षण की व्यवस्था भी की जाए। यदि साहित्योत्तर विज्ञान, वाणिज्य, कृषि आदि पढ़ने वाले छात्र वैकल्पिक संस्कृत पढ़ना चाहें तो अर्थ उन्हें अवसर प्रदान किया जाए जिसमें उच्च भाषा, साहित्य एवं व्याकरण का ज्ञान समाहित किया जाए। साथ ही योग्य शिक्षकों की नियुक्ति पर भी विशेष बल दिया जाना चाहिए। वस्तुतः संस्कृत कोई सरल विषय नहीं है कि बिना साधना के इसे ग्रहण किया जा सके। इसका व्याकरण भी अपेक्षाकृत विशिष्ट है, अतः वैकल्पिक विषय के रूप में ही इस पर अधिकार प्राप्त किया जा सकता है। जहाँ तक भारत को एकता के सूत्र में बांधने पर एवं अपनी सांस्कृतिक परंपरा को समझने की बात है, ये अनिवार्य संस्कृत के प्रबंध से प्राप्त की जा सकती है। अब त्रिभाषा सूत्र की, सूत्र में जो है संस्कृत की स्थिति क्या है। आज जब भी भाषा संबंधी समस्या के समाधान की बात आती है, त्रिभाषा सूत्र की दुहाई दी जाती है। त्रिभाषा सूत्र का शब्दार्थ है तीन भाषाओं वाला सूत्र। त्रिभाषा सूत्र पर विचार करने से पूर्व हम ये देखने का प्रयास करेंगे कि त्रिभाषा सूत्र से तात्पर्य क्या है।
तो इस विषय में ताराचंद समिति और द्विभाषा सूत्र की सिफारिश, यानी कि इस विषय में इन्होंने अपनी सिफारिश की है। तो उन्नीस ईस्वी में भारतवर्ष में, भारतवर्ष जो है स्वाधीन हुआ था। उन्नीस में भारतवर्ष स्वाधीन हुआ था, स्वतंत्र हुआ था। लोगों ने इस बात की आवाज़ उठाई कि माध्यमिक शिक्षा में सुधार होना चाहिए। फलस्वरूप 1948 ईस्वी में डॉक्टर ताराचंद की अध्यक्षता में एक समिति को ये काम सौंपा गया। उस समय तक भारतीय संविधान का निर्माण नहीं हुआ था। इस समिति ने माध्यमिक स्तर पर या स्तर तक द्विभाषा सूत्र की सिफारिश इस प्रकार से की। सीनियर बेसिक स्तर तक शिक्षा का माध्यम मातृभाषा हो। कुछ समय तक आंग्ल भाषा अनिवार्य रूप से पढ़ाई जाए और जब आंग्ल भाषा हट जाए तब संघीय भाषा अनिवार्य रूप से पढ़ाई जाए। ताराचंद समिति ने कहीं स्पष्ट नहीं किया कि कुछ समय से उसका तात्पर्य क्या है। अब देखेंगे माध्यमिक माध्यमिक शिक्षा आयोग और दो भाषाओं की संस्तुति। उन्नीस सौ बावन ईस्वी में डॉक्टर मुदालियर की अध्यक्षता में एक आयोग की नियुक्ति की गई। इस आयोग का संबंध माध्यमिक शिक्षा के साथ था। इस आयोग ने अपना प्रतिवेदन उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में प्रस्तुत किया। माध्यमिक विद्यालयों में भाषाओं के अध्ययन के संबंध में मुदालियर आयोग ने जो सुझाव दिए वे इस प्रकार से थे। सुझाव, माध्यमिक पाठशालाओं में शिक्षा का माध्यम मातृभाषा या प्रादेशिक भाषा होनी चाहिए। मिडिल स्कूलों में छात्रों को कम से कम दो भाषाओं की शिक्षा प्रदान की जाए, परंतु दोनों भाषाएँ एक ही वर्ष में प्रारंभ न की जाएँ। तीसरा पॉइंट उन्होंने दिया, उच्चतर माध्यमिक स्तर पर कम से कम दो भाषाओं की शिक्षा दी जाए, जिसमें एक मातृभाषा और दूसरी प्रादेशिक भाषा होनी चाहिए। इससे स्पष्ट होता है कि माध्यमिक शिक्षा आयोग ने दो भाषाओं का समर्थन किया है। माध्यमिक शिक्षा के पाठ्यक्रम पर विचार करते हुए मुदालियर आयोग ने दो भाषाओं वाला स्वरूप ही सामने रखा, जो इस प्रकार से है, मातृभाषा या प्रादेशिक भाषा अथवा मातृभाषा और प्राच्य भाषा का संयुक्त पाठ्यक्रम। भाषाओं में कोई एक भाषा, जो भाषाएँ हैं, जैसे कि हिंदी जिनकी मातृभाषा हिंदी नहीं है, प्रारंभिक आंग्ल जिन्होंने मिडिल स्कूल में इसका अध्ययन नहीं किया है, उच्च आंग्ल जो उसे पढ़ चुके हैं, कोई आधुनिक भारतीय भाषा हिंदी से भिन्न होनी चाहिए, कोई विदेशी भाषा आंग्ल भाषा से भिन्न, अंग्रेज़ी भी विदेशी है और इन्होंने कोई विदेशी भाषा, इनका मतलब है कि अंग्रेज़ी से कोई भिन्न होनी चाहिए, कोई प्राच्य भाषा। ये इन्होंने जो है पाठ्यक्रम पर विचार करते हुए मुदालियर आयोग ने भाषाओं का स्वरूप सामने रखा है।
त्रिभाषा सूत्र की शुरुआत। अब हम देखेंगे कि त्रिभाषा सूत्र की शुरुआत मुदालियर आयोग की रिपोर्ट के बाद भी मानसिक दासता से ग्रस्त अंग्रेजीदार लोग शोर मचाते रहे। प्रशासन के लोग भी अंग्रेज़ी के मोह से ग्रस्त थे। परिणाम स्वरूप केंद्रीय शिक्षा सलाहकार मंडल को फिर से विचार करने को कहा गया। मंडल ने ये सुझाव दिया, माध्यमिक विद्यालयों के प्रत्येक विद्यार्थी को अधोलिखित तीन भाषाएँ अनिवार्य रूप से पढ़नी चाहिए। मातृभाषा या प्रादेशिक भाषा, हिंदी, अहिंदी सभी, जो अहिंदी मतलब हिंदी जहाँ नहीं बोली जाती है क्षेत्रों के लिए, अथवा आधुनिक भारतीय भाषा हिंदी भाषी क्षेत्रों के लिए। आंग्ल, अब हम एक बार फिर से देख लेते हैं केंद्रीय सलाहकार मंडल को फिर से जो विचार करने को कहा गया, तब मंडल ने क्या सुझाव दिया है। इन्होंने कहा कि माध्यमिक विद्यालयों के प्रत्येक विद्यार्थी को अधोलिखित तीन भाषाएँ अनिवार्य रूप से पढ़नी चाहिए। वे भाषाएँ इस प्रकार से हैं। पहला पॉइंट है मातृभाषा या प्रादेशिक भाषा, दूसरा पॉइंट है हिंदी, अहिंदी भाषी क्षेत्रों के लिए अथवा एक आधुनिक भारतीय भाषा हिंदी भाषी क्षेत्रों के लिए और अंग्रेज़ी। उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में केंद्रीय प्रशासन ने इस सिफारिश को स्वीकार कर लिया और मुख्यमंत्रियों जो प्रशासनिक दल से सम्मिलित थे से उन्नीस सौ इकसठ में इस पर जो है मोहर लगवा दी गई। परीक्षा में त्रिभाषा, परीक्षा में जो है त्रिभाषा सूत्र से संबंधित कोई प्रश्न पूछ लिया जाता है, जैसे कि त्रिभाषा सूत्र से क्या तात्पर्य है, त्रिभाषा सूत्र को समझाते हुए संस्कृत भाषा की स्थिति स्पष्ट कीजिए। तो आज हमने ये देखा था ताराचंद्र समिति और द्विभाषा सूत्र की सिफारिश सुझाव, माध्यमिक शिक्षा आयोग और दो भाषा की संस्कृति सुझाव, त्रिभाषा सूत्र की सिफारिश। अब हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे त्रिभाषा सूत्र की समीक्षा। त्रिभाषा सूत्र की समीक्षा में बताया जाएगा प्राथमिक स्तर पर त्रिभाषा सूत्र, विश्वविद्यालय स्तर पर और माध्यमिक स्तर पर, तीनों स्तरों पर इसकी समीक्षा की जाएगी। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।